Basically if you can see एक बहुत बड़े फॉल के बाद यहाँ पर अब consolidation. Ideally see always remember, अगर बड़ा फॉल हुआ है, बड़ा ट्रेंड हो चुका है मार्केट में, do not expect a second big fall. Yes होता है सेकंड बिग फॉल, लेकिन इसके सेकंड बिग फॉल होने से पहले मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज में चला जाता है। So here if you can see the consolidation is taking place. We have a strong bullish candle, लेकिन बुलिश कैंडल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा अभी। अब हमें एक चीज वेट कर, वेट एंड वॉच करनी होगी, क्या ये प्रीवियस डे का लो डिफेंड कर पा रहे हैं क्या? अगर वो डिफेंड कर पाते हैं तो we are in safe hands. हमें we should pray to God that the previous day low should get defended. वो नहीं डिफेंड होता और again the, again the fall will get intensified, क्योंकि नीचे support बचेगा नहीं। 19,250 के बाद ये लोग सीधा 19,000 पे आज लेके ही जाके रहेंगे at any cost. Okay, so remember one thing, just a second. So we what we want is sell side अगर हमें प्लान करना है तो फिर हमें इस कंसोलिडेशन के लिए वेट करना होगा। अब हमारे पास और कोई भी पर्याय उपलब्ध नहीं है। We do not have any other option available. We just have to wait for the consolidation. हाँ, we can play, we can start playing, uh, trading ranges. Trading ranges मतलब क्या है कि मार्केट एक रेंज पे जा रहा है 350 पे, वहाँ से रिवर्स आ जा रहा है वापस 19,250 पे। सो दिस 100 पॉइंट्स रेंज प्ले कर सकते हैं। बट इसके अलावा I can not see any other things as of now. एक बार intraday option analysis we can go and check क्या कर रहा है। So intraday option analysis you can see very strong call writing and put writing. Ideally आप जितने भी बार देखिए हमने लाइव सेशन जब जब किए और एट द मनी और उसके एक या दो ऊपर के स्ट्राइक अगर स्ट्रांगली यहाँ पर अगर रिटर्न है, बहुत ज्यादा एग्रेसिवली कॉल और पुट राइटिंग हुई है, तो most of the times market will try to stay in this range, क्योंकि अगर इधर से भाग जाता है तो ऑप्शन सेलर फंस जाएगा and option seller will get trapped over there, right? So ideally intraday option analysis is suggesting sideways. हाँ, अगर 12 बजे के आसपास पुट राइटिंग कम हो जाती है, so you keep on tracking this from now on. अब 10:40 हुए, 11:40 को ट्रैक कीजिए, 11:30 को ट्रैक कीजिए, 12:30 को ट्रैक कीजिए। 12:30 को पुट राइटिंग कम हो रही है या कॉल राइटिंग कम हो रही है, any of this, then you can start and plan to take a trade. Okay, so nifty में क्लियर है। nifty में एक बार हम थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम पे भी चलते हैं, 4 आवर्स पे देखते हैं कहाँ support बचा है। Okay, so this is a crucial support for us now. 19,250 से definitely it should act as a good support. Like last time this level never acted as a good support and a strong fall came, right? So यहाँ पर हमें अब क्या करना होगा, हमें वेट एंड वॉच करना होगा। वेट एंड वॉच की हमें यहाँ पर, अ, प्ले आउट करना होगा। ये लो एट एनी पॉइंट डिफेंड होना ही चाहिए। सो हो सकता है ये यहाँ पर टाइम पास करेंगे, यहाँ पर दोपहर में आएँगे, टाइम पास करेंगे। एंड रिमेंबर आज today is Wednesday. Sushil just, uh, log out and log in again Sushil. So आज वेनसडे है, सेकेंड सेशन में प्रीमियम्स बहुत ज्यादा डीके होंगे, प्लस nifty banknifty की एक्सपायरी कल है। So remember one thing, what we want from market is either market starts consolidation in this zone, ये जोन में कंसोलिडेशन कर दे, राइट। ये जोन में अगर कंसोलिडेशन करा इट्स वेल एंड गुड। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, then we can play a breakout. कभी भी intraday में आप support resistance ढूंढ लीजिए। यहाँ पर अगर आप देख सकते हो तो एक सेकेंड, ये एक resistance है, correct, and this is the support. So अगर ये resistance को बार बार आके टेस्ट आउट कर रहा है, सो हो सकता है ये third time fourth time breakout दे दे, फिर से मार्केट डब्ल्यू एस और डी आर के पास चला जाए, राइट। नहीं वैसे होता, अगर वैसे नहीं हो रहा है, अगर वापस से ये यहाँ पर नीचे आता है और नीचे आके फिर यहाँ पर टेस्ट आउट कर रहा है, फिर अगर नीचे निकल जाता है तो again you start to take a trade on the down side, correct. अगर प्रीवियस डे लो निकलता है एग्रेसिव सेलिंग होगी, ये चीज याद रखनी है, ठीक है। सो अपसाइड में आप जब भी ट्रेड कर रहे हो, so now how I plan my trade, I will tell you. If I am going against the trend, मैं अगेंस्ट द ट्रेंड ट्रेड कर रहा हूँ और मैं अगर 500 क्वांटिटी ट्रेड करता हूँ, ठीक है, अगेंस्ट द ट्रेंड मैं सिर्फ 250 क्वांटिटी ट्रेड करूँगा। I will just trade 250 quantity because I am going against the wind, right. SL होता भी है, the loss will be on very less quantity. But if the if I am planning to take a trade on the downside itself, then obviously I am going to trade with 500 quantity only, no matter what happens. ठीक है. So this is very important thumb rule for option buyers. Make sure you follow it. So we will come to, uh, fin, uh, this thing, Bank Nifty. Bank Nifty, if you can see, this is trying to make a range somewhere here. This is the important level. Dots have also come over here, right? Or and WS is also there. It is not trying to sustain near the WS. Second is this day's low, previous day's low, मतलब मंडे का day low. So this is a very big range. So यहाँ पर थोड़ा सा एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं। क्या प्लान करना है? यहाँ अगर बेरिश कैंडल बन जाती है, बेरिश कैंडल कौन कौन सी है, जिन जिन लोगों ने बेसिक कोर्स का एक्सेस नहीं लिया, take the basic course access and do one thing, start understanding the basic price action और the basic and start learn, start learning the basic candlestick, क्योंकि एटलीस्ट कैंडलस्टिक तो पता होगी ना, ठीक है। प्राइस एक्शन के लिए तो हम है ही यहाँ बैठने के लिए, बट यहाँ पर कैंडलस्टिक भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। And we have explain only the important candlestick. तो यहाँ पर अगर कोई बेरिश कैंडल, यहाँ पर फर्स्ट टॉप बन गया है या सेकंड टॉप बन जाने दीजिए, सेकंड टॉप के बाद या बेरिश कैंडल बनते हैं, you look to sell. Again the first target will be previous day close somewhere 43,200, second target will be 43,000. So kind of, uh, trading range, like जो हमने इसमें nifty में भी डिस्कस किया, trading रेंज है, राइट। एक बार intraday option analysis, let us go and check. Yes, strong put writing is there at 43,300. Comparatively yes, call writing भी है 43,300, 43,400, 43,500 पे। बट यहाँ पर थोड़ा सा कन्विक्शन अपसाइड में जाने के लिए प्रॉब्लम वही होता है। अब इतने बड़े फॉल के बाद अगर अपसाइड जाना है तो market will need to wait, here halt करना होगा मार्केट को। यहाँ पर मिनिमम 2 टू 3 टाइम्स या resistance के जैसे यहाँ पर एक्ट करना होगा इस लेवल को। Then we can see a follow through which will take us to DR. DR के बाद 43,500, because see 43,500 is now a psychological level, तो वो डेफिनेटली एक आपके लिए resistance के जैसे एक्ट करने वाला है। Understood that thing.
Shiromani, you can just call on this thing, the support number, will uh, guide you on how to opt for the basic course, right? So here the plan is clear, first, second attempt. अगर इससे हाई जाता है तो it's well and good, fake breakout में तो वो तो सबसे बेस्ट ही है, right? So it is like a Diwali bonus if it makes a second fake breakout. If it goes higher than this and it again comes back down and it starts sustaining over here. And see we the trend is on bearish side. So bearish side के ट्रेंड ऐसे ही होती है, आपको दिखाएँगे बुलिश है लेकिन गिराएँगे ऐसे, लेकिन यहाँ देखिए पूरा बुलिश कैंडल दिखाया है, बुलिश हैमर दिखाया है, लेकिन जब गिरा देते हैं तो ऐसा गिरा देते हैं कि वो सब ट्रेडर्स फिर उनकी नींद उड़ जाती है, ठीक है, right. So this is what we we can plan in bank nifty. तो banknifty में यस यहाँ पर सेल ट्रेड ले सकते हैं, सेल नहीं लेना है तो यहाँ पर एक चीज याद रखनी है, कंसोलिडेशन के लिए वेट कीजिए। कंसोलिडेशन करेगा minimum two to three hours consolidation, because this fall is very crucial. तो ये बहुत क्रूशियल फॉल है, बट अप साइड में मोस्टली मेरा व्यू है नहीं, हमारा व्यू अप साइड में है नहीं। What I am planning is first top, second top, followed by a fake breakout about this 43,400 के ऊपर फेक ब्रेकआउट, या अगर बेरिश कैंडल मिलती है then I will look to take a sell trade which will again take me back to 43,150, and again from here second target will be 43,000. Now more bearish activity will only be seen below 43,000, right? ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा फिन nifty. प्रीमियम भी पुट के side up hold, up side hold कर रहे हैं and call side down and decay हो रहा है। ओके ग्रेट, ठीक है। So Fin Nifty, let's go and check what is Fin Nifty trying to tell us. So Fin Nifty also same as bank Nifty. तो फिन nifty में कुछ ज्यादा बकवास करने की कोई हमें जरूरत नहीं, क्योंकि Fin Nifty any which ways it's it is not a expiry day for Fin Nifty. So rather what we can do is we can wait for a consolidation over here, क्योंकि फिन nifty में आज कोई वैसे भी ट्रेड नहीं करेगा। Nifty most of the players, you players are interested in bank Nifty, ठीक है। तो bank Nifty the plan is clear. Here also let the consolidation happen और let it go and make a double top. इसके साथ अगर banknifty भी डबल टॉप बना रहा है, we can look to sell. Otherwise the same other plan, we can wait for a consolidation here. Consolidation should be for minimum of 2 to 3 hours. More bearishness will come once 19350 is taken out. 19350 निकलने के बाद सीधा टारगेट 19150, 1950, 19,000 के ही लेवल हमें देखने मिल सकता है, राइट? करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट एक बार कंपोनेंट्स देख लेते हैं। What are the components trying to tell? HDFC Bank, yes, opened gap up but it is bearish now, right? So it is not breaking. अब एक्चुअली HDFC Bank में और एक चीज मैंने ऑब्जर्व की कि इसने प्रीवियस कभी support तोड़ा ही नहीं है, मतलब मैक्स पुट ऑयल लेवल से ही ये बार बार बाउंस कर रहा है। So it should break this level of 1500। 1500 का लेवल अगर ब्रेक करेगा then only things will be much more bearish. और ये हैवी वेट है आइडियली, इसको सोचिए आपने ये एक या दो कैंडल ही इसको इतना गिरा दिया, तो इसने अभी भी कोई डेज लो ब्रेक नहीं किया था, राइट? ICICI Bank, yeah, it is bearish, so it is, is it trading below the previous day low? Not at all, right? So this is the Previous day low I guess 50. So 925 के नीचे बेरिशनेस आएगी, 925 के नीचे बेरिशनेस आएगी। Axis Bank is also recovered from bottom, but it is this recovery is not from a green band. So हो सकता है ये फिर से अगर 959 960 ब्रेक कर दे, again it might test new low and they will do the same thing what they have done. मैं वो भी एक चीज बताता हूँ। या यह SBI is kind of trying to this thing, trying to relieve, but कोई फायदा नहीं उस रिलीफ का क्योंकि वो resistance पे जाके फिर से अटक जाएगा, ठीक है। And Kotak Bank, yeah, it is at the resistance, so this is a strong resistance. It should make a double top over here and then it should start falling. So what I am going to trying to tell you is, see, understand one thing, what did the market, मैं थोड़ा हिंदी में ही बोलता हूँ सो सबको समझ में आए कि मार्केट क्या कुछ हमें बताता है क्या कि पहले गिरेगा या बढ़ेगा। एक मिनट।